Hello students, welcome to Abhimanyu IAS. I am Gurvinder Kaur, senior faculty at Abhimanyu IAS. और आज स्टूडेंट हम यहाँ पे punjab civil services का जो 2024 का एग्जाम होने वाला है उसके लिए हम एक न्यू सेशन स्टार्ट करने वाले हैं, that is geography. Geography के कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स देखेंगे जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है for your exam point of view से। एग्जाम में आपके बहुत ही काम आने वाले कॉन्सेप्ट्स हैं और हम इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को ही हम डिस्कस करेंगे ज्योग्राफी के। ठीक है जी। तो पहला जो हमारा टॉपिक रहेगा that is physical features of India. Physical features of India student हम हमारे पहले टॉपिक से स्टार्ट करते हैं आज कि फिजिकल फीचर्स क्या है इंडिया के, उसके बारे में हम बात करते हैं। ठीक है जी, okay okay, one second. But before that see here student, notification हमारी कभी भी आउट हो सकती है for the punjab civil services and sure इस साल इलेक्शंस भी हैं student, so that's why PCS का जो नोटिफिकेशन है वो बहुत ही जल्द आउट हो जाएगा। ठीक है जी, तो आप अपनी प्रिपरेशन कीजिए। और इसी के साथ स्टूडेंट एक बिग अनाउंसमेंट आपके लिए, वो ये कि हमारा बैच जो है वो स्टार्ट हो चुका है for the punjab civil services. तो स्टूडेंट आप ज्वाइन कर सकते हैं उसको, लिंक आपको इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो स्टूडेंट आज हम यहाँ पे ज्योग्राफी जो है उसको हम यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट सेशन स्टार्ट करते हैं, that is physical features of India. हमारा प्यारा जो भारत है वो कैसा है, ठीक है, क्या क्या उसके फिजिकली फीचर्स हैं उसके, ठीक है, जैसे आपके फिजिकल फीचर्स होते हैं, ठीक है, आपका कलर, आपकी you know आपकी नोज़, आपकी ईयर्स, आपकी आईज़, किस तरीके का स्ट्रक्चर है, किस तरीके के फीचर्स हैं आपकी बॉडी के। तो बिल्कुल वैसे ही कोई भी एक जोग्राफिकल लैंड होती है स्टूडेंट तो उसके एक फीचर्स होते हैं। जैसे कि हमारा इंडिया है, तो हमारा इंडिया जो है वो one of the beautiful you know मतलब आ, मेरे को तो सबसे सुंदर अगर सबसे ब्यूटीफुल अगर कोई कंट्री लगता है that is our India. Why? Because इसमें जितनी डाइवर्सिटी है कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक, उतनी मैंने किसी भी कंट्री के अंदर इतनी ज़्यादा डाइवर्सिटी कभी नहीं देखी। यस और नो? कहीं माउंटेन्स हैं तो कहीं बहुत you know dense forest हैं, तो कहीं पे एक बहुत बड़ा सी का एरिया है, कहीं पे कोस्टल रीजन है, तो कहीं पे you know हमारा डेजर्ट है, डेजर्ट की सफारी है, ठीक है, तो कहीं पे हमारा नॉर्थ ईस्ट इंडिया के बहुत ही ब्यूटीफुल हिल्स हैं, माउंटेन्स हैं, है ना। तो उन सब फीचर्स के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे स्टूडेंट्स। तो पहला स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट हमारा इंडिया का, थोड़ा सा उसका पॉलिटिकल मैप और थोड़ा हम उसको देखते भी हैं यहाँ पे। ठीक है जी। तो इंडिया के अगर टोटल एरिया की मैं बात करूँ student, so that is 3.28 million square kilometre. जो हमारा इंडिया है स्टूडेंट, तो टोटल उसका जो एरिया है that is three point 3.28 million square kilometre. I know कि आपको ये मैप अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा होगा, काफ़ी ब्लर होगा, बट बस कुछ नहीं है, आपको सिर्फ इसकी बाउंड्री देखनी है कि that is our India, हालांकि सबको पता ही होता है, ठीक है, बट हाँ थोड़ा सा बस यहाँ पे थोड़ा सा शो करने के लिए, ठीक है, कि किसी बच्चे ने अगर ज्योग्राफी बिल्कुल भूल चुका है वो, तो थोड़ा सा उसको आइडिया रहे, ठीक है जी। अदरवाइज पॉलिटिकल मैप जो है वो डिस्कस हम आगे जाके करेंगे। ओके, क्लियर है जी आपको? ठीक है जी। तो पहला फैक्ट याद हुआ आपको, इसका टोटल एरिया कितना है? 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर, ठीक है जी। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो स्टूडेंट 2.4% of total land area in the world, जितनी हमारी लैंड है स्टूडेंट, किसकी? पूरे वर्ल्ड की, पूरे वर्ल्ड की जितनी लैंड है स्टूडेंट उसका कितना परसेंट है हमारे पास? 2.4%, ठीक है। नेक्स्ट है student longitudinal extension. See here student, जो हमारी अर्थ है स्टूडेंट, जो हमारी अर्थ है उसमें दो टाइप की हमें क्या मिलती हैं, इमेजिनरी लाइंस मिलती हैं। ये इमेजिनरी लाइंस ऐसा इमेजिनरी लाइंस है मतलब कि सिर्फ इमेजिन की गई हैं, ऐसी कोई रियलिटी में हमारे ग्लोब के ऊपर कोई मैं लाइन है नहीं, ठीक है। अर्थ के ऊपर आप ऊपर से देखोगे तो आपको सिर्फ एक प्लेन ग्लोब की तरह नजर आएगा, मतलब कि एक प्लेन ग्लोब नजर आएगा, ऐसा सच कोई लाइंस नहीं है। बट ये हमने अपनी, अपनी you know अपने you know एक पर्पस को सॉल्व करने के लिए, अपने क्लाइमेटिक और टाइम जोन्स को बनाने के लिए हमने लैटिट्यूड्स और लॉन्गिट्यूड्स को बनाया है, ठीक है जी। तो ये क्या क्या है, कुछ इस तरीके की लाइंस हमने ड्रॉ की हुई हैं। टोटल ये 181 लाइंस हैं स्टूडेंट, 181 लाइंस हैं और इनको हम बोलते हैं लैटिट्यूड्स, लेटी हुई लाइंस। कौन सी हैं? लेटी हुई लाइंस हैं इस तरीके से, ठीक है। Then then we call it as the latitudes. एक हमारे पास क्या है, इस तरीके से लंबी लाइंस हैं स्टूडेंट, जो एक पॉइंट से शुरू होती हैं एक सिरे से और दूसरे सिरे पे जाके कनेक्ट होती हैं, that we called longitudes. लंबी है ना, ठीक है, तो this we called longitude, longitude, ठीक है, लॉन्गिट्यूड, राइट जी, ठीक है। और ये टोटल कितनी होती हैं, 360, 360 लाइंस होती हैं इसकी, लॉन्गिट्यूड्स की, ठीक है जी। ये बात क्लियर हुई आपको। तो इंडिया जो है स्टूडेंट, यहाँ पे हमने पहले, अच्छा यहाँ पे देखिए आप, जो इंडिया है वो यहाँ से लाई करता है, यहाँ पे हमारा इंडिया है, प्यारा भारत है स्टूडेंट। तो उसमें कितनी you know वो कौन से लैटिट्यूड से शुरू हो रहा है और कौन से लैटिट्यूड पे वो खत्म हो रहा है, लॉन्गिट्यूड कितने लॉन्गिट्यूड से लेकर कितने लॉन्गिट्यूड के बीच में है वो, ठीक है, लॉन्गिट्यूड कितना है और लैटिट्यूड कितने में आता है वो, ठीक है, इसके बारे में हम जानते हैं, ठीक है। तो देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पे देखिए longitudinal extension between 68 degree seven degree 7 minute. See here, इसको हम डिग्री कहते हैं, इसको हम मिनट कहते हैं, ठीक है जी। तो यहाँ से जो लाइन पास होती है that is our 68.7 minute, ठीक है, एंड 97 डिग्री 25 मिनट ईस्ट, ठीक है। तो यहाँ से शुरू होता है हमारा लॉन्गिट्यूडनल, यहाँ से, सॉरी यहाँ से, दिस इज our 68.7, ठीक है। तो और खत्म कहाँ पे होता है हमारा 97 25 मिनट। और अगर मैं लैटिट्यूडनल की बात करूँ स्टूडेंट तो वो है हमारा 8.4, यहाँ पे हमारा 8.4 एंड नीचे कौन सा होगा हमारा 37 डिग्री 6 मिनट, तो 37 डिग्री 6 मिनट। क्लियर है जी आपको? तो लॉन्गिट्यूडनल एंड लैटिट्यूडनल आपको दोनों पता होने चाहिए स्टूडेंट कि लॉन्गिट्यूडनल की रेंज कितनी है और हमारी लैटिट्यूडनल की रेंज कितनी है। तो कितनी है दोबारा से बताइए मुझे फिर से एक बार बिना स्लाइड देखे हुए, कितनी है हमारी, तो कितनी है स्टूडेंट लॉन्गिट्यूडनल जो है that is our 68 degree 7 minute and कहाँ तक है 97 डिग्री 27 मिनट तक। लैटिट्यूडनल एक्सटेंशन की बात करूँ तो that is from 8 degree 4 minute to, to हमारा 37 to degree to 6 minute north तक, ठीक है। क्योंकि हमारा जो इंडिया है, यहाँ पे वापस से हमारे मैप पे चलते हैं, तो जो जीरो डिग्री इक्वेटर है, जो जीरो डिग्री इक्वेटर है वो क्या करता है स्टूडेंट, हमारे अर्थ को दो पार्ट्स में डिवाइड करता है। जो ऊपर वाला पार्ट है that we called northern hemisphere, that we called northern hemisphere, और जो नीचे वाला है that we called southern hemisphere, ये वाला this is we called southern hemisphere. Clear है आपको? ठीक है जी, ओके। तो देखिए फिर latitudinal extension between 8 degree 4 minute to 37 degree 6 minute north, ठीक है। और हमारा इंडिया किस साइड, अ, करता है लाई, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के अंदर। कहाँ पे लाई करता है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर के अंदर। नेक्स्ट देखते हैं नॉर्थ साउथ एक्सटेंशन की अगर मैं बात करूँ स्टूडेंट्स तो वो कहाँ तक है, देखिए लद्दाख से लेकर कन्याकुमारी तक। ये हमारा लद्दाख है और यहाँ पे हमारा कन्याकुमारी है। वेस्ट से ईस्ट की एक्सटेंशन बात करूँ तो हमारा कच्छ टू अरुणाचल प्रदेश, कच्छ से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक जो है वो क्या है हमारा हमारा वेस्ट से लेकर ईस्ट तक है। This is our western most states, this is our eastern most state, this is our northern most state and this is our southern most state. Clear हुआ? यस और नो हुआ कि नहीं हुआ क्लियर आपको? ठीक है जी, ओके। तो आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स। हाँ जी, नेक्स्ट स्टूडेंट हम देख लेते हैं नेबरिंग कंट्री कौन कौन सी है इंडिया की, जो इंडिया के साथ बाउंड्री शेयर करती हैं उनकी हम यहाँ पे बात करते हैं। तो लिस्ट स्टूडेंट आपके सामने है, बट इसको याद करेंगे हम बहुत अच्छे से, ठीक है जी। तो देखिए सबसे पहले पाकिस्तान, तो जो वेस्टर्न साइड है वो कौन सी कंट्री है हमारी? पाकिस्तान, ठीक है जी। दिख नहीं रहा होगा I know, but हम ऐसे ही इसको याद करेंगे सो that आपको याद रहे। This is our Pakistan. Next is our Afghanistan. बहुत सारे स्टूडेंट्स को लगता है कि अरे नहीं, अफगानिस्तान तो बाउंड्री शेयर नहीं करता है, बट नहीं स्टूडेंट्स, यहाँ पे ध्यान दीजिए आप, यहाँ पे ऊपर वाला ये जो रीजन है पीओके, ये एक्वायर किया हुआ है इलीगली किसने? पाकिस्तान ने। बट इसके साथ क्या लगता है, ऊपर थोड़ा सा बाउंड्री लगती है किसकी? हमारे अफगानिस्तान की। क्योंकि ये पार्ट हमारा है सो that's why Afghanistan के साथ भी हमारी थोड़ी सी बाउंड्री लगती है। कुछ इस तरीके से ये हमारा इंडिया है, यहाँ पे पाकि-, जो, अ, हमारा उनका रास्ता है, यहाँ पे अफगानिस्तान का ये वे है, सो that's why हमारी अफगानिस्तान के साथ भी बाउंड्री लगती है। नेक्स्ट है हमारा China, this is our China, right, okay. Next one is our Nepal, this is our Nepal. फिर अगला हमारा Bhutan, this is our Bhutan, ठीक है, बहुत ही पीसफुल कंट्री है। Next is our Bangladesh, this is our Bangladesh. और ये कब बना था बांग्लादेश, कोई बता सकते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में कि बांग्लादेश कब बनता है? तो स्टूडेंट कमेंट कीजिए स्टूडेंट और बताइए कि बांग्लादेश का फॉर्मेशन कब हुआ था, ठीक है, अभी कमेंट कीजिए। नेक्स्ट है हमारा म्यांमार। म्यांमार कहाँ पे है हमारा? यहाँ पे है हमारा म्यांमार, जिसको पहले क्या बोलते थे? बर्मा कहते थे। फिर हमारा श्रीलंका, ये बिल्कुल हमारा आइलैंड, जो आइलैंड है हमारा आइलैंड नेबर है स्टूडेंट हमारा Sri Lanka. Next one is our Maldives, ठीक है, मालदीव, ठीक है, मालदीव कहाँ पे है? ये रहा हमारा लक्षद्वीप और इसके नीचे ही यहाँ पे जस्ट क्या है हमारा मालदीव है, ठीक है जी। तो लैंड नेबर्स जो हैं स्टूडेंट, जिनके साथ हम लैंड बाउंड्री शेयर करते हैं, लैंड बाउंड्री, ये नीचे तो ओशियन आ गया ना student, this is our Arabian Sea, this is our Bay of Bengal, ठीक है। तो लैंड बाउंड्री शेयर करते हैं स्टूडेंट हम टोटल सेवन कंट्रीज के साथ, और जो आइलैंड है मतलब कि वाटर बाउंड्री जो शेयर करते हैं that is our two, first one is our Maldives and second one is our Sri Lanka. Please remember, याद रहेगा, बिल्कुल याद रहेगा। लैंड नेबर्स हमारे साथ हैं और जो हमारे आइलैंड नेबर्स हैं वो कितने हैं? दो हैं। First one is our Sri Lanka and दूसरा कौन सा है? मालदीव। याद रहेगा? ओके जी, ओके। तो आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स।
फिर है हमारा standard meridian time. See here student, मैंने फिर से फिर से हम इस डायग्राम पे आते हैं, बट ये अभी थोड़ा सा वो हो गया है, बट यहाँ पे थोड़ा सा इसको समझ लेते हैं अच्छे से। देखिए स्टूडेंट, अभी अभी मैंने लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूडनल की बात की, तो जो हमारी लॉन्गिट्यूडनल लाइंस हैं स्टूडेंट, ठीक है, जो जीरो डिग्री जीरो डिग्री जिसको हम प्राइम मेरिडियन कहते हैं, प्राइम मेरिडियन कहते हैं स्टूडेंट, ठीक है, नॉर्थ से साउथ की तरफ चलती हैं स्टूडेंट इस तरीके से। कितनी लाइन्स हैं ये टोटल? 360 लाइन्स है, ठीक है। ये थोड़ी सी एक दूसरे से ऐसे पास पास में या थोड़े डिस्टेंस अनइक्वल है तो कोई बात नहीं, आप डायग्राम से बस समझ जाइए। This is our north pole and this is our south pole. तो स्टूडेंट क्या है इस जी, ये जो हमने लॉन्गिट्यूड बनाई है स्टूडेंट्स, ये हमें टाइम जोन को समझने में क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। मतलब कहाँ पे क्या टाइम हुआ है स्टूडेंट, ये हमारे साइंटिस्ट हैं जिन्होंने लॉन्गिट्यूड की हेल्प से क्या किया हुआ है, टाइम जोन्स को डिसाइड किया हुआ है। जैसे अगर आप पूरे इंडिया में घूमेंगे तो हर जगह पे आपको एक ही टाइम मिलेगा, हर जगह पे आपको क्या मिलेगा, एक ही टाइम मिलेगा, मतलब हर किसी की वॉच में बिल्कुल बराबर टाइम होगा, ठीक है। अच्छा, बट स्टूडेंट अगर आप सन की पोजीशन देखोगे तो हमारी अर्थ घूम रही है, हमारी अर्थ रोटेट कर रही है, ठीक है। तो ये सन है स्टूडेंट, तो हर जगह पे सन का राइज जो है, जैसे जैसे सन की रेज इसके ऊपर पड़ती जाएंगे हमारी अर्थ के ऊपर, वैसे वैसे सनराइज होता जाएगा, ठीक है। और जैसे जैसे अर्थ आपसे दूर जाती जाएगी वैसे वैसे आप नाइट की तरफ बढ़ते जाओगे, राइट। तो स्टूडेंट अगर यहाँ पे इस जगह पे फॉर एग्जाम्पल इस जगह पे सनराइज हुआ सिक्स ए एम, ठीक है, तो ऑब्वियसली यहाँ पे सिक्स ए एम है तो क्या यहाँ पे सिक्स ए एम होगा? अगर यहाँ पे भी सिक्स ए एम होगा तो इसका मतलब वो मॉर्निंग का टाइम है, लेकिन वहां पे क्या होगी उस टाइम पे, तो रात होगी, राइट। इधर वाली साइड तो सिक्स ए एम रात होगी, तो ऐसे तो फिर नहीं हो सकता ना काम, ठीक है। इसलिए स्टूडेंट क्या होता है, हर एक कंट्री जो है वो अपना एक स्टैंडर्ड टाइम फिक्स करके रखती है, जिसके अकॉर्डिंग उसकी सारी इकोनॉमिकल एक्टिविटीज़ जो हैं वो आराम से मैनेज हो सकें। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आपका अरुणाचल प्रदेश में कोई फ्रेंड है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे पहले एक कॉन्सेप्ट समझिए, फिर आपको ये मेरी बात समझ में आएगी मैं क्या कह रही हूँ। देखिए, this is our India and this is our north India. ये पहले इतना ही मैप बनाते हैं, इसे ऑफेंड नहीं हो जाना कि मैम ने ऊपर वाला पोर्शन नहीं बनाया, पहले सिर्फ समझ लीजिए आप। अरुणाचल प्रदेश में सनराइज जो है स्टूडेंट वो वेस्टर्न साइड से, जैसे फॉर एग्जांपल गुजरात है, तो इन दोनों के बीच में जो सनराइज का डिफरेंस है वो दो घंटे का है, टू our का है। मतलब कि अगर हमारे यहाँ पे इस टाइम पे, हमारे यहाँ पे, हमारे यहाँ पे जहाँ पे आप रह रहे हो, मान लो आप दिल्ली में रह रहे हो, चंडीगढ़ में रह रहे हो, पंजाब में रह रहे हो, हरियाणा में रह रहे हो, जहाँ पे भी आप रहकर मेरी वीडियो देख रहे हो, अगर आप वेस्टर्न साइड रह रहे हो इंडिया के, तो इस टाइम पे अगर आपके सेवन ए एम यहाँ पे क्या हो रहा है, सनराइज हो रहा है स्टूडेंट, तो हमारे डार जो हमारा अरुणाचल प्रदेश है उधर सनराइज कितने बजे होगा, फाइव ए एम होगा।
Five A M, almost two hour का यहाँ पे डिफरेंस क्रिएट होता है, जिसकी वजह से उनको बहुत सारी इवन प्रॉब्लम्स भी होती हैं स्टूडेंट्स कि उनका सनराइज पाँच बजे हो रहा है, ऑफिस उनको कितने बजे जाना है, नौ बजे जाना है, तो आप सोचिए कि कितना सारा टाइम उनका घर पे ही निकल गया, राइट। आप सुबह सात बजे जब सनराइज होता है उस टाइम पे आप उठते हो, रेडी होते हो और आप नौ बजे ऑफिस चले जाते हो। यस और नो, परफेक्ट है ना। अच्छा, अगर दो घंटे पहले सनराइज हुआ तो दो घंटे लेट भी होगा, यस और नो। तो जब हमारे यहाँ पे शाम को छः बजे या सात बजे हमारे सन सेट होता है, मतलब कि जिस टाइम पे हम अपनी इवनिंग का स्नैक्स एंजॉय कर रहे होते हैं, तो अरुणाचल प्रदेश में उस टाइम पे क्या हो चुकी होती है, पूरी तरीके से रात हो चुकी होती है, क्योंकि वहाँ पे सनसेट कब हो चुका होता है, चार बजे, ठीक है। तो चार बजे जब सनसेट होता है उस टाइम पे वो ऑफिस में बैठे होते हैं। सो ये थोड़ी सी दिक्कत है, इसको हम फिर कभी किसी लेक्चर में डिस्कस करेंगे, ठीक है। बट टाइम जो है वो पूरे इंडिया का एक ही है according to the standard time of India, ठीक है। और उसको हमने सेट किस तरीके से किया हुआ है, this is our standard meridian time 82.5। 82.5 पे जो भी टाइम होगा वही गवर्नमेंट ने सेट किया है कि पूरे इंडिया में वही टाइम जो है वो क्या किया जाएगा, अप्लाई किया जाएगा, ठीक है जी, ओके, ठीक है जी। तो देखिए, due to great longitudinal extent of about 29, 2 hour time difference between east and west. East और वेस्ट में कितने घंटे का टाइम का डिफरेंस है, दो घंटे का। Local time of longitude 82 point has been taken the Indian standard time. जो भी इस लाइन पे जो भी टाइम होगा उसको हमने क्या कर लिया है, एक स्टैंडर्ड टाइम मान लिया है, ठीक है जी। यूपी, एमपी, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश यहाँ से पास करती है। ये कौन कौन से स्टेट से पास करती है, यूपी, एमपी, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश एंड उड़ीसा। इतने स्टेट से हमारी प्राइम मेरिड जो हमारा स्टैंडर्ड मेरिडियन ऑफ इंडिया है वो क्या करता है, पास करता है, जिसके अकॉर्डिंग हमारी हर एक वॉच के अंदर टाइम सेट है। बस आपको इतना ही समझना है, ठीक है जी, ओके, कि हमारा टाइम जो है वो किस तरीके से सेट होता है यहाँ पे, राइट, आपकी वॉच के अंदर। तो किस तरीके से सेट हो रहा है, according to the standard meridian of India. अगर यहाँ पे हमने टाइम चेंज किया, ठीक है, तो आपकी सारी वॉचेस के अंदर आपको टाइम क्या करना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा, ठीक है जी, ओके ओके। नेक्स्ट है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। तो हमने फिर से वापस से चलते हैं हमारे मैप के ऊपर, ठीक है, तो समझिए इस चीज को। जी स्टूडेंट, लैटिट्यूड की बात की तो तीन मेन लैटिट्यूड्स हैं स्टूडेंट जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। पहला इक्वेटर।
दूसरा लॉन्ग, दूसरा हमारा tropic of Cancer, tropic of Cancer, इसको हम ट्रॉपिक ऑफ कैंसर बोलते हैं। और नीचे वाले को क्या बोलते हैं? ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। क्या बोलते हैं स्टूडेंट? Tropic of Capricorn. आप अपने नोट्स में लिख लीजिए अच्छे से। सी here student, हमारा इंडिया यहाँ पे लाई करता है स्टूडेंट, ठीक है। तो देखिए जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो बिल्कुल हमारे इंडिया के मिड में से जा रही है, ठीक है। तो यहाँ से बहुत अच्छा क्वेश्चन सेट होता है कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो कितने स्टेट में से होके पास होती है, तो हमारे आठ स्टेट में से होते हुए जाती है और ऑलमोस्ट हमारे इंडिया को मिड में से कट करती है। मतलब this is our India, अगर मैं इस तरीके से इंडिया को बना लूँ तो ये बीचों बीच से इंडिया को कट करती है स्टूडेंट। पास कहाँ कहाँ से, कौन कौन से स्टेट से होती है, ये आपको डेफिनेटली पता होना ही चाहिए। तो सी here student, देखिए कौन कौन से स्टेट से पास होती है ये, देखो। तो देखिए सबसे पहले ये पास होती है गुजरात से। कहाँ से पास होती है? गुजरात से। दूसरा कौन सा स्टेट है? मध्य प्रदेश, सॉरी दूसरा यहाँ से थोड़ा सा राजस्थान से पास होती है, राजस्थान से पास होती है। फिर हमारा एमपी से पास होती है, मतलब कि मध्य प्रदेश से। फिर कहाँ से पास होती है? चौथे नंबर पे छत्तीसगढ़ से पास होती है। फिर कहाँ से पास होती है? हमारी झारखंड से पास होती है। फिर कहाँ से पास होती है? हमारी वेस्ट बंगाल से पास होती है। और फिर लास्ट में कहाँ से पास होती है हमारी? लास्ट में नहीं, उससे पहले ये त्रिपुरा से पास होती है। और फिर पास होती है ये लास्ट में मिजोरम से। नॉर्थ ईस्ट के दो स्टेट में से पास होती है, ठीक है। तो कौन कौन से स्टेट में से पास होती है याद रखिए, पहला गुजरात, दूसरा राजस्थान, तीसरा Madhya Pradesh, fourth one is our Chhattisgarh, fifth one is our Jharkhand, then West Bengal, then Tripura, then Mizoram. तो आठ स्टेट से पास होती है स्टूडेंट। और यहाँ पे हमारा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो मैं बताऊंगी आपको अगली स्लाइड में, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। तो यूपीएससी में भी इवन ये क्वेश्चन आया हुआ है कि जो हमारी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो कितने स्टेट से होकर जाती है। तो याद रखना है ये टोटल आठ स्टेट से होकर जाती है। कौन कौन से? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, याद कीजिए मेरे साथ साथ, छत्तीसगढ़, झारखंड, और कौन सा स्टेट है हमारा? वेस्ट बंगाल, फिर Tripura, and last one is our Mizoram. ठीक है जी, याद रहेगा? यस सर, बिल्कुल याद रहेगा। नेक्स्ट स्टूडेंट, कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम बेस्ड पॉइंट्स हैं स्टूडेंट जो आपको याद रहने चाहिए, प्लीज याद कीजिए।
Topography map of India are prepared by, ये जो हमारा टोपोग्राफी मैप जो आप देख कर आए हो, इसको प्रिपेयर कौन करता है? तो कौन करता है? पहला fact, the survey of India. ये इंडिया की सेंट्रल इंजीनियरिंग एजेंसी है in charge of mapping and survey. जितना भी स्टूडेंट आपको सर्वे से रिलेटेड जितना भी आपको मैप मिलते हैं उनको प्रिपेयर कौन करता है? The survey of India. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है, जितने भी आपके पंजाब अलाइड के एग्जाम है, पीसीएस है, इन सब में ये क्वेश्चन आराम से बन सकता है कि कौन हमारे इंडिया का मैप और सर्वे प्रिपेयर करता है। तो आंसर क्या होगा? The survey of India. याद रहेगा? यस। नेक्स्ट है father of Indian geography. Indian geography के फादर किसको बोला जाता है? तो that is our James Rennell, 1742 से लेकर 1830 तक, ठीक है। जेम्स रेनल को क्या बोला जाता है? Father of Indian geography. और थर्ड फैक्ट जो मैं आपको बताऊंगी वो ये कि जो हमारी ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है स्टूडेंट, उसको एक ऐसी रिवर है स्टूडेंट जो उसको दो बार कट करती है। जैसे ये देखिए, ये है हमारे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ये है हमारा इंडिया, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यहाँ से पास हो रही है। तो एक रिवर है दैट वी कॉल्ड माही, जो महाराष्ट्र से इस तरीके से निकलती है और इस तरीके से जाती है, तो दो बार कट करती है किसको? हमारे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसका आंसर है माही रिवर। इसका आंसर क्या है? माही रिवर। याद रहेगा? यस और नो? बिल्कुल याद रहेगा, ठीक है जी। तो इसी के साथ स्टूडेंट हमारा ये वाला सेशन यहाँ पे हम करते हैं ओवर, ठीक है जी। एंड आई होप कि ये सेशन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा फॉर योर पीसीएस एग्जामिनेशन। तो अगर आप चाहते हैं कि ये सीरीज़ कंटिन्यू रहे या ऐसी कोई और सीरीज़ भी चले तो do comment students, and like and share करना भी मत भूलिए आप, ठीक है। बेल आइकन का नोट, जो आपका नोटिफिकेशन का बेल होता है उसको भी आप प्रेस कीजिए, सो दैट जब भी मेरी वीडियो आए तो फॉरमोस्ट सबसे पहले आपको इन्फॉर्म हो जाए, ठीक है जी। ओके, ठीक है जी। तो इसी के साथ हम ये बैच यहाँ पे, सॉरी, ये सेशन हम यहाँ पे ओवर करते हैं। Thank you, have a nice day.